हलो प्रेंड्स वल्कम तो मैं चैनल टेक्निकल लश्विन आज प्रेंड हम पुल पुल का 290 लिटर ग्लास डोर रेफिजेटर अन्बेसिंग करेंगे तो आपका इसी साल का नया और लेटेस मोडल है तो प्रेंड आप हमारे चैनल पे नहीं आए तो सब्सक्राइब कीजिए और इसी नहीं नए वीडियो के नोटिशिन पाने के लिए बिल आइकन को उन कर दीजिए चलिए फेंड वीडियो स्वरू करते हैं तो फेंड फ्रीज आमारा अन्ब्रेसिंग हो चुका है यह आपका हुल फुल का ग्लास डोर का रेफिजेटर है जो आपका डबल डोर में आजाता है और इसी ग्लास के उपर आपका 3D प्रिंट भी मिल जाता है जो आपका छोटा छोटा करके आपका 3D प्रिंट इसी गंदर आपको मिल जाता है और फेंड यह आपका ग्लास डोर है जो आपका स्क्राच नहीं होगा और आपका टॉप एंड ग्लास इसी के फ्रॉं आपका आपका प्लपली बाटी और चलिए, वो भी आपका लेदर कूटेड बाटी है, थो आपका रूष्ट नहीं लगेगा, तो फेंड चलिए इसके अंदर में देखते हैं क्या-क्या स्पेस मिल जाता है और इसके अंदर और क्या-क्या फैसलिटी आपको नेया और आडवांस मिल जाता है तो फेंड ये उसी का अंदर का refugitor है जो आपका बहुती बड़ा space इसी के अंदर मिल जाता है और इसी के उपर में आपका ice chamber मिल जाता है जो आपका twist करने के लिए आपका tray मिल जाता है जो आपका twist करके आपका ice निकल सकते हैं और इसी के साइड में आपका Ice Zone मिल जाता है, जो आपका Ice Cream Tray है, जो आपका इसी के उपर Ice Cream रख सकते हैं, जो आपका ज्यादा Chilling इसी के अंदर करेगा, और उसी के नीचे आपका Convert करने के लिए Option मिल जाता है, जो आपका Normal Freeze जाता है, जो आपका इसी Ice Chamber को आप Convert भी कर सकते ह जो आपका mini freeze कर सकते हैं और आपका deep freeze भी कर सकते हैं और इसी के side में आपका cooling के लिए आपका thermocool मिल जाता है जो आपका line cut ने के time है आपका ज़्यादा time cooling maintain करके रखेगा और उसी के बाद इसी में आपका जो door मिल जाते हैं और इसी में जो आपका gasket लगा हुए, तो आपका anti-locking वाला gasket है, जो आपका easily removal करके आपका saab भी कर सकते हैं, और फिर इसी ice chamber के door में भी आपका दोठो rack मिल जाता है, जो आपका frozen food रखने के लिए आपको काम आएगा, जो आपका बहुत ही बड़ा rack इसी के अंदर आपको मिल जाता है, और इसी के निचे आपका freeze के door में आपका बहुत सारा rack मिल जाता है, जो आपका easily removal करके, आपका detachable करके saab भी कर सकते हैं, और उपर निचे भी कर सकते हैं, और इसी के अंदर आपको एक tray मिल जाता है, जो आपका अलग से पचस करना नहीं पड़ेगा, इसी के अदर देखते हैं, कितना space और आपका के के facility इसी के अंदर मिल जाता है, सबसे पहले इसी में जो आपका उपर में आपका tray मिल जाता है, वो आपका sliding बलट रहे है, जो आपका easily sliding करके आपका बाहर और अंदर ले जा सकते हैं, जो आपका सामान निकलने में दिक्कत नहीं मिल अदर आपका cooling control के लिए भी आपका adjustable मिल जाता है, जो आपका low, high और आपका maximum cooling कर सकते हैं, उसी के अंदर आपका quick chill का इभी option मिल जाता है, जो आपका instant cool करना चाहे, तो आपका quick chill mode में use कर सकते हैं, और उसी के अंदर आपका LED light का option मिल जाता है, जो आपका night के time भी easily visible कर कुछ odor or smell नहीं रहेगा, और उसी के अंदर आपका fresh flow का option मिल जाता है, जो आपका दोनों side मिल जाता है, जो आपका पीछे से cooling करेगा, और आपका side से cooling करेगा, जो आपका हर side cooling में आपको provide करेगा, और इसी के अंदर आपका light off करने के लिए भी option मिल जाता है, जो आपका light का स्वीजे जिसी का अंदर आपका door close होगा तो आपका automatic light off हो जाएगा और इसी का निचे आपका जो vegetable box मेल जाता है वो आपका बहुती बड़ा vegetable box मेल जाता है जो आपका aft time ज्यादा सामन रख सकते हैं और इसी का अंदर आपका moisture control का यह option मिल जाता है जो आपका आपका vegetable में mustard नहीं लगेगा आपका mustard fresh vegetable आपका होत दिन मिलेगा और इसके अंदर आपका manual भी मिल जाता है जो कुछ operating जानना चाते हैं तो इसे manual guard से आपके देख सकते हैं और इसके अंदर आपका vegetable और fruits दोनों ही रख सकते हैं और फेंड इसी के अंदर जो आपका सारे glass लगा हुआ है वो आपका top and self बला glass है जो आपका अंदर का glass है वो भी आपका top and self है और आपका freeze के बाहर में जो लगा हुआ है वो भी आपका top and self बला glass है जो आपका 175 kg तक आपका load ले सकता है और इसी के अंदर जो आपका सारे rack भी वह भी आफका crystal blar rack है, जो आफका आसानी से तूटे गा नहीं, और फेंड यह जो आफका reportator है, यह आफका non- Summitable Refusator है, जो आफका freezor का chamber है वो आफका freezor ही ही यूज़ करेंगे, और freeze का chamber आफ freeze ही यूज़ करेंगे, जो आपका inverter compressor इसे के अंदर नहीं मिलता तो फेंड आप इसे पचस करना चाहते हैं तो इसे का MRPA 38,990 आप बहार से पचस करेंगे तो आपका 31 से 32 के अंदर मिल जाएगा जो आपका Whilpool का 292 लिटर का refugator है जो आपका glass door के साथ आजाता है और फेंड इसे refugator का जो door है आपका बहुत ही मोटा door है जो आपका cooling loss होने नहीं देगा जो आपका line cut गया तो आपका ज्यादा time आपको cooling को maintain करके रखेगा तो फेंड इसे refugator पचस करना चाहते हैं तो मैं आपको link discussion देदूँगा वो इसे डड़ जाका purchase भी कर सकते हैं तो अपने इतना था वीडियो वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करिए और share भी कीजिए और subscribe कर लिजे हमें ऐसे यह इंटरेस्टिंग वीडियो इस चनल पर लाते रहते हैं Thank you